हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, सभी को गुड मॉर्निंग जी। वंदना पांडे, पूनम द्विवेदी, वंदना जी, अली शाहिद जी, बबीता शर्मा जी, अर्चना पूजू त्रि तिवारी, सभी को गुड गुड मॉर्निंग जी। कैसे आप सभी? और सभी दोस्त, सबसे पहले आप ये बताइए कि आवाज़ हमारी सही आ रही है या नहीं आ रही, क्योंकि आवाज़ की काफ़ी प्रॉब्लम होती है, अ, हमारी वीडियो में अक्सर होती ही है। आवाज़ और जो वीडियो क्वालिटी है दोनों बताइए सही है क्या? जल्दी से कमेंट कीजिए। Ashish Kumar good morning sir, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल सही हूँ सर। जल्दी आप ये बताइए आवाज़ सही आ रही है क्या? आवाज़ और वीडियो क्वालिटी सही है क्या? सही है जी, पूनम द्विवेदी ने कहा सही है। चलिए और बताइए दोस्तों, एक दो दोस्त और बताइए, फिर हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। और मैं ये कमेंट जो है, एक मिनट रुके, मैं इनको डिसेबल कर देता हूँ यहाँ से। हाँ, स्क्रीन पे अब नहीं दिखाई देंगे ये। हाँ जी सही है, वीडियो भी क्लियर है। पूनम द्विवेदी, राजनदीप कौर, परना मिथेल, सॉरी मैं आपका नाम नहीं पढ़ पा रहा, धुपेंद्र गुड मॉर्निंग जी। एस के एस के डी आई जून 2020 में आने वाले क्वेश्चन बताओ जी। वही हम बता रहे हैं। और ज़्यादातर क्या होता है, पेपर फर्स्ट के अंदर बहुत क्वेश्चन रिपीट होते हैं। और डीआई की अगर मैं बात करूँ तो उसके अंदर मैं मानता हूँ कि जो स्टेटमेंट है वो हमारी अलग हो सकती है, लेकिन जो पैटर्न है वो कहीं ना कहीं रिपीट होता है, बहुत बार रिपीट होता है। और हमने जैसे मैथमेटिकल रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग के बहुत क्वेश्चन आपको लाइव दिखाए हैं कि किस तरह से डिट्टो कॉपी रिपीट हुए विद स्टेटमेंट। नरेश कुमार जी, अनिल कुमार मंडल जी और सभी को गुड मॉर्निंग जी। तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरुआत करते हैं हमारी वीडियो की। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम 3 दिसंबर 2019 में मॉर्निंग शिफ्ट में जो क्वेश्चन आए थे उनको देखने वाले हैं और कितने आसान क्वेश्चन आए हैं आप देखना, आप हैरान रह जाएंगे। और बहुत आसान क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, लेकिन हम क्या है कि हमारे मन के अंदर एक हवा बैठा हुआ है कि पता नहीं किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, हम नहीं कर पाते। तो आज की ये वीडियो देखना आप, इसमें आपको पता चलेगा कि कितने आसान क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को आप पूरा देखना। और इससे पहले दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, एक बार फिर से मैं आपको बता दूं कि हमने लॉकडाउन की इस घड़ी में एक स्पेशल पे, पेड कोर्स निकाला आप सभी के लिए। आप केवल छः सौ निन्यानवे रुपये के अंदर हमारा पेड कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको पेपर फर्स्ट की बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करवा रहे हैं। दिसंबर 2012 से दिसंबर 2019 तक सभी ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर दे रहे हैं विद टॉपिक वाइज। जैसे कि आज तक रिसर्च के जो क्वेश्चन आए हैं वो अलग है, टीचिंग के अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है।
इसके साथ साथ दोस्तों आपको पेपर सेकंड के ओल्ड ईयर क्वेश्चन भी मिलते हैं, जिससे आप बहुत आसानी से अपनी तैयारी कर सकते हैं। अगर किसी भी दोस्त को कोई भी प्रॉब्लम है या हमारे पेड कोर्स के बारे में जानना है तो आप हमें ये व्हाट्सअप नंबर यहाँ पे दिया हुआ है eight seven zero eight three two one zero one zero, इस पे हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और अगर कोई इसके अलावा भी आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं हमारा आज का जो क्वेश्चन है कितना आसान आया था। और ये वीडियो आप ज़रूर देखना, आपके अंदर जो हवा है, डर जो बैठा हुआ है डीआई का, वो दूर हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये 3 दिसंबर 2019 मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है और इसके अंदर हम सबसे पहले देख लेते हैं। देखिए डीआई के जो क्वेश्चन होते हैं उसमें सबसे पहले हमें स्टेटमेंट पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जी। सबसे पहले आप सभी को गुड मॉर्निंग, जितने भी दोस्त यहाँ पे आ चुके हैं। हरू सी के, सॉरी सर आपका मैं नाम नहीं पढ़ पा रहा, मीनू पूजी जी, सभी को गुड मॉर्निंग। और मैं अब कमेंट नहीं पढ़ रहा क्योंकि कमेंट पढ़ूँगा तो हम, हम आगे क्वेश्चन नहीं कर पाएँगे। तो अब सभी दोस्त कृपया इस पे क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। ये देखिए इन्होंने कहा है कि निम्नलिखित तालिका में वर्ष 2001 से 2007 के दौरान हुए विभिन्न प्रकार अथवा ब्रांड के कंप्यूटरों की बिक्री को दर्शाया गया है। ये देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, 2001 से लेके 7 तक अलग-अलग ब्रांड के कंप्यूटर हैं वो बिके हैं, उनकी बिक्री यहाँ पे दिखाई गई है। और ये ज-, सभी जो संख्या है दोस्तों हज़ारों में दी गई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, तो अब हम इसमें देखते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन आए हैं और क्या इन्होंने पूछा हुआ है। सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, उस प्रकार ब्रांड के कंप्यूटर का नाम बताइए जिसकी बिक्री वर्ष 2001 से वर्ष 2007 के दौरान सतत गिरावट हुई है। यानी कि हमें एक ऐसा ब्रांड बताना है इसके अंदर जो लगातार जिसकी बिक्री घटती गई है, डिक्रीज होती गई है उसकी संख्या, वो हमें बताना है। और ये देखिए आप बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। ये देखिए इसमें हम सबसे पहले लेनोवो की हम देखते हैं तो 20 से 30 हो गया, 50 हो गया, 60, 70, 80, 90, ये क्या है लेनोवो क्या है, ये इंक्रीज हो रहा है, बढ़ रहा है ये, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ पे क्या है, सतत गिरावट देखनी है, जो डिक्रीज हो रहा है वो हमें देखना है। और आगे देखिए एसर है, एसर में 40 से फिर 25 हो गया, 25 से 50 हो गया, 50 से 70 हो गया, ये भी बढ़ रहा है। फिर आईबीएम देखते हैं हम, 50 से 60, 60 से 50, 50 से 40, 40 से फिर 70, ये भी कभी बढ़ रहा है कभी घट रहा है। और लेकिन लास्ट में जो है दोस्तों H C L, H C L ये देखिए 80 से 70, 70 से 55, 55 से 35, 35 से 25, 25 से 20 और फिर 10, ये देखिए ये कंटिन्यूसली 2001 से लेके 7 तक घट रहा है। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो आंसर नंबर डी आ जाएगा, यानी कि एच सी एल यहाँ पे आंसर इसका आ जाएगा।
तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितना आसान क्वेश्चन है, इसमें हमें कोई भी पेन कॉपी उठाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, हम बगैर पेन कॉपी के बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और डीआई के अंदर आप हमेशा एक चीज़ ध्यान में रखना दोस्तों, एग्जाम के अंदर डीआई के जो क्वेश्चन होते हैं, पाँच क्वेश्चन होते हैं, पाँच में से तीन क्वेश्चन आपको बिल्कुल आसान क्वेश्चन मिलेंगे और दो क्वेश्चन एक से दो क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जिनमें आपको थोड़ी सी मेहनत करने की आवश्यकता है। तो देखिए आप कितना आसान क्वेश्चन आया है यहाँ पे। और आगे हम क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, आगे हमारा इसी के अंदर है, ये देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन है, ये मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। उस कंप्यूटर का प्रकार बताइए जिसकी कुल बिक्री इन सात वर्षों के दौरान अधिकतम रही है। सबसे ज़्यादा जो कंप्यूटर बिके हैं वो हमें बताने हैं इसके अंदर। ये देखिए जैसे लेनोवो हो गया, एसर हो गया, आईबीएम हो गया, एचसीएल हो गया, ये हमें बताना है कि किसकी बिक्री सबसे ज़्यादा हुई है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, अगर एक जो हम ट्रेडिशनल मेथड यूज़ करते हुए आ रहे हैं कि सभी को हम प्लस करके देख सकते हैं कि किसकी बिक्री ज़्यादा हुई है, वो भी तरीका यूज़ कर सकते हैं। और दूसरा तरीका इसके अंदर क्या है कि आप थोड़ा सा अंदाज़ा भी लगा सकते हैं। देखिए जैसे लेनोवो की हम बात करें तो 20, 30, 50, 60, 70, 80, 90 ये है। उसके बाद एसर की बात करें तो 40, 25, 50, 70 ये है, ठीक है। उसके बाद में जैसे ये आईबीएम हो गया 50, 60, 50, 40, 70, इसके इर्द गिर्द घूम रही है बात। और उसके बाद में जैसे यहाँ पे आईबीएम में ही हम देखते हैं, जैसे 70 हो गया, 80 हो गया, 100 हो गया। और फिर हम एच सी एल देखते हैं 80, 70, 55, 35, 25, 20, 10। इन सभी से आप अगर थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आईबीएम जो है उसकी बिक्री सबसे ज़्यादा यहाँ पे हमें दिख रही है। ये तो होगी हमारी एक प्रेडिक्शन, यानी कि ये हमारा अंदाज़ा हो गया। और देखिए अगर हमारे पास टाइम है तो आप जल्दी से इन सभी को काउंट कर लीजिए कि इनका जोड़ कितना आ रहा है, एच सी एल का कितना है, आई बी एम का कितना है, इन सभी को काउंट करके देख लीजिए कि किसकी बिक्री सबसे ज़्यादा हुई है। और यहाँ से जैसे हम प्रेडिक्शन कर रहे हैं तो यहाँ पे आई बी एम की सबसे ज़्यादा लग रही है। और यहाँ पे एक मिनट, हाँ ये देखिए आंसर, इन्होंने आंसर ए दिया है, आईबीएम ही इन्होंने यहाँ पे दिया है। Too much easy question. Yes ji yes, Rajendra Kaur ji, Rajandeep Kaur ji, बिल्कुल आसान क्वेश्चन आते हैं, लेकिन हम क्या है कि हमारे अंदर हवा घुसा हुआ है अंदर दिमाग में, पता नहीं कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने आसान क्वेश्चन यहाँ पे आ रहे हैं। तो यहाँ से इसका जो आंसर है आईबीएम हो जाएगा दोस्तों। और आगे दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा कठिन हो सकता है। किस वर्ष एसर कंप्यूटर की बिक्री का प्रतिशत कुल बिके कंप्यूटरों की संख्या की तुलना में अधिक रहा है, ये हमें बताना है। ये देखिए सबसे पहले मैं आपको ये क्वेश्चन समझने की हम कोशिश करते हैं। एसर के जो कंप्यूटर है सर एग्ज़ाम हॉल दिमाग कम नहीं करने लगता है सर। कोई नहीं जी, देखिए एग्ज़ाम हॉल के अंदर हमारा दिमाग काम नहीं करता, ये कह रहे हैं पूजू तिवारी कह रहे हैं जी। इसका सॉल्यूशन यही है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो आपका जो दिमाग है ना सेकंडों के अंदर चलने लग जाएगा एग्ज़ाम हॉल के अंदर। तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे एसर की। एसर में देखिए जैसे 2001 में 40 बिके, फिर 2002 में 25, 50, 70 इस तरह से बिके हैं। तो ये कह रहा है कि कौन से वर्ष में एसर की जो बिक्री है सबसे ज़्यादा हुई है एज कंपेयर टू सभी जो कंप्यूटर हमारे बिके हैं। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे देखिए मैंने आपको अच्छे से समझाने के लिए यहाँ पे सॉल्यूशन भी दिया है। सबसे पहले हम इसमें देखिए जैसे 2001 में टोटल कितने बिके हैं हमारे 20 को, जो लिनोवा को, एसर को, आईबीएम को, एचसीएल को, 20 प्लस 40 प्लस 50 प्लस 80 को काउंट करेंगे तो ये टोटल कितना हो जाएगा, 190 हो जाएगा। ठीक है, और हमें किसका निकालना है, एसर का निकालना है। एसर की बिक्री कितनी हुई थी 2001 के अंदर, ये हुई थी 40 हुई थी। तो 40 बटे में इसका जो टोटल है 190 मल्टीप्लाई बाय 100, यानी कि ये परसेंटेज आ जाएगी। 2001 में एसर की परसेंटेज कितनी थी, ये हमने यहाँ पे ये देखिए ये निकाल लिया, 21% बिक्री हुई थी एसर की। इसी तरीके से 2002 में निकाल लेंगे, 2003 में निकाल लेंगे। 2003 में क्या करेंगे, 50 जोड़ लिया, फिर 50 जोड़ लिया, फिर 50 जोड़ लिया और फिर 55 जोड़ लिया, फिर ये क्या हो गया 205 हो गया टोटल। और एसर की बिक्री कितनी थी, 50 बटे में 205 गुना में 100, ये कितना हो गया, 24 परसेंटेज हो गया। इस तरीके से हम सभी परसेंटेज ये निकालेंगे और उसके बाद में हम देखेंगे कि किस में सबसे ज़्यादा बिक्री हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 2004 में चौंतीस पॉइंट चवालीस प्रतिशत बिक्री हुई सबसे ज़्यादा। तो 40 कैसे आया सर, 40 किसमें पूछ रहे हैं आप, पहले में पूछ रहे हैं 40% ये 2001 में बिक्री हुई है एसर की, यहाँ से आया है। तो आप यहाँ से ये क्वेश्चन निकाल सकते हैं। यहाँ पे आपको मुश्किल लग रहा है, मेरे को पता आपको ये मुश्किल लग रहा है, लेकिन आप ट्राई करेंगे ना, आप जब बार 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 इनको करके देखेंगे तो बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान है। देखिए यहाँ पे हमें जिसकी परसेंटेज निकालनी हो वो सबसे ऊपर आएगा, नीचे टोटल जो अमाउंट होती है वो लिखेंगे हम, टोटल बिक्री या जो टोटल जो भी काउंटिंग होती है वो हम लिखते हैं, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं, बस थोड़ा सा हमें प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। और आगे हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 29, वर्ष 2001 में हुई बिक्री की तुलना में वर्ष 2007 में लिनोवा कंप्यूटर की बिक्री कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। अब ये देखिए लिनोवा की बात चल रही है, अब इसने ये कहा है कि 2001, 2001 और 2007, मैं यहाँ पे एक मिनट थोड़ा सा हम कर लेते हैं इस क्वेश्चन को यहाँ पे।
ये देखिए 2001 और 2007 के अंदर लेनोवो की जो बिक्री हुई है उसमें कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है ये हमें बताना है। तो इसमें देखिए 2001 में कितने बिके थे, 20,000, और 2007 में कितने, 90,000। तो 20,000 में से, सॉरी 90,000 में से 20,000 गए, कितने आ गए, 70 आ गए। मैं यहाँ पे करके दिखा देता हूँ, 90 माइनस में 20, ये कितना हो गया, 70 हो गया, ठीक है, 70,000 हो गया ये। और बटे में हमें क्या करना है, किसके कंपेयर में निकालना है, 2001 की तुलना में हमें निकालना है। तो 2001 में कितना था, 20,000, गुना में कितना करेंगे हम, 100 करेंगे। तो यहाँ 0 से 0 कट गया और ये 2 से 2 पंजे 10, और 70 को जब हम 5 से गुना करेंगे तो कितना हो गया, 7 पंजे 35, यानी कि 350 ये यहाँ पे हमारे पास आ गया। गुड मॉर्निंग जी सभी को, गुड मॉर्निंग शहनवाज खान जी। ये बताइए दोस्तों, ये क्वेश्चन समझ में आया है क्या आपको? ये साढ़े तीन सौ कैसे है, ये समझ में आया? जल्दी से बताइए, साढ़े तीन सौ कैसे आया, ये समझ में आ गया क्या लेनोवो का? पूनम द्विवेदी जी वेरी गुड। ये देखिए साढ़े तीन सौ मैं आपको एक बार फिर से समझा देता हूँ। इन्होंने कहा है कि लेनोवो की 2001 में और 2007 में जो बिक्री हुई है उसमें कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है ये हमें बताना है। तो 2007 में नब्बे हज़ार हुई थी, 90 माइनस में बीस हज़ार हमने कर दिया और ये आ गया सत्तर हज़ार। अब सत्तर हज़ार की जो वृद्धि हुई है वो एज कंपेयर टू 2001 में जो वृद्धि, वो जो सेल हुई थी वो निकाल ली हमें, कितने परसेंटेज की वृद्धि हुई है। सत्तर बटे में बीस हज़ार गुना में सौ हम यहाँ पे करेंगे तो बीस से ये कटेगा, पाँच पे सौ कट जाएगा, तो ये आ जाएगा साढ़े तीन सौ। ठीक है, यहाँ पे ये हमारे पास आ गया। और अब देखिए, अब जैसे कि इसको डिलीट कर देते हैं, यहाँ पे हमारा ये देखिए ये आंसर इसका आ गया। एक मिनट, हाँ ये देखिए दोस्तों, 2001 में हुई बिक्री की तुलना में वर्ष 2007 में लेनोवो कंप्यूटर की बिक्री कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा साढ़े तीन सौ प्रतिशत आ जाएगा। आगे बताइए सर, समझे, बहुत इजी है। हाँ जी, बहुत इजी क्वेश्चन आ रहे हैं। और अब हमारा लास्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों इसी के अंदर। ये देखिए, ये हमारा क्वेश्चन है, वर्ष 2002 तथा वर्ष 2005 में बेचे गए एसर कंप्यूटरों की संख्या में कितना अंतर है, ये हमें बताना है। अब ये देखिए 2002 और 2005 में बेचे गए कंप्यूटर कौन से, एसर। अब ये देखिए एसर ये है और ये किस किस की बात कर रहा है, 2005 और 2002 की ये बात कर रहा है। 2002 ये हो गया, एक मिनट, 2002 हमारा ये हो गया और 2005 हमारा ये हो गया। तो इसके अंदर ये देखिए दोस्तों, ये है ये दोनों, तो इनकी जो बेचे गए कंप्यूटरों की संख्या में अंतर कितना है, पिचासी में से 25 गया, कितना आ जाएगा दोस्तों, ये हमारे पास 60 आ जाएगा। यहाँ पे एक मिनट रुकिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। पिचासी माइनस में पच्चीस, ये क्या आ गया हमारे पास, साठ हज़ार यहाँ पे आ गया। तो देखिए कितना आसान है, कितना आसान क्वेश्चन है ये। साठ आ गया हमारे पास और इसका जो आंसर है, आंसर भी ये देखिए, देख लीजिए दोस्तों, आंसर नंबर फोर साठ हज़ार। अब ये देखिए कुछ दोस्त कहेंगे कि यहाँ पे साठ है और यहाँ पे साठ हज़ार है, तो देखिए यहाँ पे इन्होंने पहले ही दे दिया था कि जो बिक्री है वो हज़ारों के अंदर है, साठ, तो यहाँ पे साठ हज़ार ये हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितना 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 आसान है। और मैं हैरान हूँ कि इतने आसान क्वेश्चन होने के बाद भी आप दोस्तों का नेट नहीं होता, जेआरएफ नहीं होता तो मेरे को गुस्सा आता है। ये अच्छी बात नहीं है, आप सभी की पिटाई होगी, ठीक है। आप सभी के म-, पापा को मैं शिकायत करूँगा, देख लो, अ, आपके पापा को समझाऊँगा ना, आपके पापा मम्मी को समझाऊँगा तो उनको भी ये क्वेश्चन समझ में आ जाएगा, आई बात समझ में। लेकिन आप दोस्त पता नहीं कौन सी दुनिया में खोते हो, खोए रहते हो। जब एग्ज़ाम पेपर में पेपर देने जाते हो तो एक हवा बैठा रखा है दिन दिमाग के अंदर, पता नहीं D I D I D I कितना बड़ा डी आई है, समझ में नहीं आता। अरे यार अब देख लो ना कितना आसान क्वेश्चन आया हुआ है। आप सभी की पिटाई करनी पड़ेगी मेरे को, ठीक है ना। और आपके मम्मी पापा को बताना पड़ेगा, कहना पड़ेगा कि इनके ऊपर आप खर्चा मत कीजिए, इतने क-, आसान क्वेश्चन होने के बावजूद भी ये नहीं कर रहे। आपके मम्मी पापा कर देंगे, आपके दादा भी कर देंगे क्वेश्चन, क्या बात कर रहे हो आप, वो पढ़े लिखे नहीं है फिर भी। आई बात समझ में? जी सर, अब डर कम हो रहा है, बहुत इजी मेथड से एक्सप्लेन किया, thank you ji, thank you ji, thank you. और, अ, मेरे को मज़ा तभी आएगा जब आप सभी दोस्त नेट या जेआरएफ क्वालिफाई करेंगे। और दोस्तों हम आगे भी इस तरह के क्वेश्चन करवाते रहेंगे, आपको काफ़ी अच्छे तरीके से तैयारी करवाएंगे आपको। और किसी भी दोस्त ने अगर अभी तक हमारा जो चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और जिन दोस्तों को ये प्रॉब्लम आती है ना कि हमारे लाइव वीडियो कब होती है, हमें प-, आप लोगों को पता ही नहीं चल पाता कब होती है कैसे होती है, तो मैं आप सभी को कहूँगा कि आप हमारी ऐप Nimi G Net app ज़रूर डाउनलोड कीजिए। उसके अंदर हम जब भी लाइव वीडियो लेते हैं तो उससे करीब दस बारह घंटे पहले हम सभी को बता देते हैं, कम से कम तीन से चार बार हम नोटिफिकेशन भेजते हैं। सर नेक्स्ट क्लास टाइम, जी नेक्स्ट क्लास टाइम हम ऐप के ज़रिए बता देते हैं सभी को। तो किसी भी दोस्त ने अगर हमारी ऐप डाउनलोड नहीं की है तो ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उसके अंदर हम आपको सारी चीज़ें पहले ही बता देते हैं। और एक बार फिर से दोस्तों, अगर किसी भी दोस्त को हमारा कोर्स ज्वाइन करना है, पेड कोर्स, तो जल्दी से जल्दी कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। अभी इसमें ऑफर चल रहा है सिक्स नाइन्टी नाइन का। आपके ऐसे ही बताते रहिएगा। क्या हो गया मेरे कंप्यूटर को? पूजी तिवारी, आपका ऐसे ही बताते रहिए, हम ज़रूर नेट जेआरएफ करेंगे। यस जी, thank you ji. Bhupendra ji, Poonam Dwivedi, I promise sir मैं फर्स्ट अटैम्प्ट में निकालूंगी। जी वेरी गुड, मेरे को भी विश्वास है। टाइम क्या है जी? टाइमिंग मैं बता रहा हूँ ना, जैसे कि ऐप के ज़रिए हम सारी नोटिफिकेशन, सारी इन्फॉर्मेशन दे देते हैं आप सभी को। तो आप जल्दी से हमारी ऐप निमिज नेट डाउनलोड कर लीजिए, प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगी। अब दोबारा ऐप आ गई है, पहले कुछ प्रॉब्लम हो गई थी। सर ऐप में कितना फ़ीस है? जी आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कीजिए, यहाँ पे आप फ़ीस भी देख सकते हैं छः सौ निन्यानवे रुपये, और इतनी कम फीस आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी। इतना अच्छा स्टडी मटेरियल और इतनी कम फीस आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी। तो किसी भी दोस्त को कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और मैं उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा channel Nimiz net pro subscribe नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you दोस्तों।